सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। तो हनुमान जयंती पर इन चार राशियों को प्राप्त होगी बजरंग बली की विशेष कृपा, किस्मत बदल जाएगी इन चार राशियों की। आइए इसके बारे में पूरा अपडेट जान लेते हैं और हनुमान जयंती हम किस दिन मनाएंगे, किस दिन हम लोगों को हनुमान जयंती मनाना है, सही तिथि, पूजा विधि, सब कुछ इस वीडियो में जानेंगे। तो हमारे साथ आप अंत तक बने रहिएगा। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हनुमान जयंती या हनुमान जन्मोत्सव कब मनाया जाएगा, ये कब पड़ेगा, इसके बारे में जान लेते हैं। दरअसल चैत्र महीने की पूर्णिमा तिथि के दिन हनुमान जयंती या हनुमान जन्मोत्सव मनाया जाता है। इस बार पूर्णिमा तिथि दो दिन लग रही है, इसी वजह से लोग असमंजस की स्थिति में हैं कि वो पांच तारीख को मनाएं या छह अप्रैल को। तो आइए आपको हम बता देते हैं पूरा अपडेट। चैत्र महीने की पूर्णिमा तिथि के दिन भगवान राम के सच्चे सेवक संकट मोचक hanuman ji ka janm हुआ था, इसलिए हर साल चैत्र महीने की पूर्णिमा तिथि के दिन हनुमान जयंती मनाई जाती है। हिंदू धर्म में हर माह पड़ने वाली पूर्णिमा तिथि का अपना अलग अलग महत्व होता है, लेकिन जो Chaitra Purnima पर हनुमान जयंती होने की वजह से इसका अलग महत्व हो जाता है। इस पर्व को देश भर में बहुत ही धूमधाम के साथ मनाया जाता है। तो इस बार पूर्णिमा तिथि पाँच और छह अप्रैल दो दिन पड़ रही है, तो आपको हम सही तिथि, पूजा विधि और शुभ मुहूर्त बता देते हैं कब हनुमान जयंती हमें मनाना है। दरअसल चैत्र महीने के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि की शुरुआत पांच अप्रैल को सुबह नौ बज के उन्नीस मिनट पर ही हो जाएगा, लेकिन इसका समापन हो रहा है छह अप्रैल को सुबह दस बज के चार मिनट पर। हिंदू धर्म में उदया तिथि सर्वमान्य होती है, इसलिए हनुमान जयंती छह अप्रैल को मनाई जाएगी। बहुत सारे लोग इस बात को भी कह रहे हैं कि छह अप्रैल को सुबह दस बजे ही जब तिथि समाप्त हो जाएगी तो हनुमान जयंती कैसे रहेगा। तो आपको बता दें, उदया तिथि के अनुसार जब कोई मुहूर्त सुबह के समय रहता है तो पूरा दिन माना जाता है। अब हनुमान जयंती पूजा शुभ मुहूर्त आप देख लीजिए। इस साल चैत्र महीने की पूर्णिमा की उदया तिथि 6 अप्रैल को है और ऐसे में हनुमान जयंती 6 अप्रैल को मनाई जाएगी। इस दिन पूजा करने का शुभ मुहूर्त छह बजकर पंद्रह मिनट सुबह से लेकर सात बजकर अड़तालीस मिनट तक है। वहीं पर अमृत सर्वोत्तम मुहूर्त भी है, सुबह दस बजकर तिरपन मिनट से बारह बजकर छब्बीस मिनट तक है। धार्मिक मान्यता के अनुसार इस शुभ मुहूर्त में बजरंग बली की पूजा करने से कई गुना अधिक लाभ मिलता है, तो आप इन मुहूर्त में ही पूजा करिएगा। हनुमान जयंती की पूजा विधि बहुत ही सिंपल है, आप इसे बहुत ध्यान से करिएगा। हिंदू धर्म में हनुमान जी को कलयुग का देवता माना गया है और यही एक ऐसे देवता हैं जिनकी मृत्यु नहीं हुई है, इन्हें अमरता का वरदान प्राप्त है। ऐसी मान्यता है कि जो भक्त सच्चे मन से हनुमान जयंती के दिन इनकी पूजा आराधना करते हैं, उन्हें जीवन में कभी भी समस्या का सामना नहीं करना पड़ता। हनुमान जयंती के दिन स्नान आदि से निवृत्त होकर लाल वस्त्र धारण करिए। इसके बाद घर के पूजा वाले स्थान पर साफ सफाई करके हनुमान जी की प्रतिमा रखिए, गंगा जल से स्नान कराइए, चमेली के तेल में दीपक जलाइए और धूप भी जलाइए। साथ ही हनुमान जी का पूजन करिए। आपको बता दें, Hanuman chalisa, बजरंग बाण, सुंदरकांड, रामायण का पाठ करिए, जो भी आपसे हो पाता है। ऐसे करने से बजरंग बली प्रसन्न होते हैं और हमारे सभी संकट हर लेते हैं। वैसे अब हम आपको बता देते हैं कि किन चार राशियों को इसमें विशेष कृपा प्राप्त होगी, विशेष लाभ प्राप्त होगा। बात करें सबसे पहले वृषभ राशि की, तो हनुमान जयंती के दिन वृषभ राशि के जातकों के लिए बहुत शुभ माना जा रहा है। इस दिन आत्मविश्वास में वृद्धि होकर आर्थिक क्षेत्र में उन्नति के प्रबल योग बन रहे हैं। बात कर ले मीन राशि की, तो मीन राशि के जातकों पर वर्तमान समय में शनि की साढ़े साती चल रही है। ऐसे में इस दिन हनुमान जी की पूजा से मीन राशि के जातकों को बहुत ज्यादा शुभ फल मिलेगा। ऐसे में आप हनुमान जी की पूजा करिए, बजरंग बली की पूजा करिए और आपको बता दें Hanuman chalisa का पाठ रोज करिए।
ऐसा ज्योतिष चाल में बताई गई जानकारी है जो आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं। वैसे कर्क राशि के बारे में बता दें तो कर्क राशि के जातकों के लिए बहुत ही शुभ माना जा रहा है ये पल, क्योंकि इस दिन आय के नए स्रोत मिलेंगे। वही बात कर ले कुंभ राशि की, तो कुंभ राशि के जातकों के लिए हनुमान जयंती का पर्व भाग्योदय लेकर आया है, यानी कि इनके भाग्य का उदय होगा, पदोन्नति के अवसर प्राप्त होंगे, विभिन्न क्षेत्र में सफलता प्राप्त होने वाली है। नौकरी पेशा लोगों को अपनी मेहनत का अच्छा परिणाम प्राप्त होगा, यानी अगर आप मेहनत करेंगे तो आपको उसका फल निश्चित रूप से मिलेगा। साथ ही पदोन्नति के भी संकेत मिल रहे हैं। तो एक अपडेट था जो आपके साथ शेयर किया गया है। इन चार राशियों को विशेष फल प्राप्त होगा और छह अप्रैल को हनुमान जयंती मनाई जाएगी। I hope आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। वैसे कोई कंफ्यूजन हो तो कॉमेंट करके पूछिएगा और कमेंट में जय बजरंगबली जरूर लिखिएगा। धन्यवाद।